इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास विंडोज़ का कोई सा भी लैपटॉप और कंप्यूटर है और उसमें आपको यहाँ पर इंटरनेट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो wifi Show Nahi Ho Raha Hai, दिख नहीं रहा है, या फिर अगर आप यहाँ से विंडो बटन पर क्लिक करके अपने लैपटॉप की सेटिंग्स में जाते हैं और नेटवर्क एंड इंटरनेट में जाते हैं तो यहाँ पर भी आपको वाईफाई ही नहीं शो होता है, तो आप कनेक्ट किसको करें और कनेक्ट कैसे करें और वाईफाई ऑन कैसे करें, यहाँ पर जब दिख ही नहीं रहा है तो, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आप इस तरीके से डेस्कटॉप में आ जाएं और दिस पीसी आपको यहाँ पर नज़र आएगा। यहाँ पर आकर आपको राइट क्लिक करना है और मैनेज का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर मैनेज को ओपन कर लें। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा डिवाइस मैनेजर, क्लिक करें और यहाँ पर आ जाएं। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको नज़र आएगा नेटवर्क अडेप्टर्स, इस तरीके से होगा। अगर ये नेटवर्क अडेप्टर्स का ऑप्शन आपको नहीं दिख रहा है तो यहाँ पर दो तीन बार राइट क्लिक करिए और स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंजेस पे क्लिक करिए। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर नेटवर्क अडेप्टर शो हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर अडेप्टर्स पर एरो का साइन नज़र आ रहा होगा, तो जिस जिस पर एरो का साइन नज़र आ रहा है उस पर राइट क्लिक करिए और इसे इनेबल करते जाइए। जिस पर जिस पर भी आपको एरो का साइन आ रहा है सब एक एक करके उसे इनेबल करते जाइए। तो अब इसे भी इनेबल कर लेते हैं। यहाँ पर ये भी इसी तरीके से इसे भी इनेबल कर लेते हैं। सबको आपको इनेबल करते जाना है। अब आप यहाँ से इसे कट कर दें और यहाँ पर आप आएंगे तो देखेंगे कि आपका वाईफाई नज़र आ जाएगा यहाँ पर। और यहाँ पर आपको विंडो बटन पे क्लिक करना है, यहाँ पे सेटिंग में जाइए। इसके बाद यहाँ पर आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट पे आना है, तो आप देख पाएंगे वाईफाई आ गया है आपका। इस पे क्लिक करके आप अपने वाईफाई को यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। शो अवेलेबल नेटवर्क्स में देख सकते हैं कौन-कौन सा वाईफाई है और यहाँ से जो भी वाईफाई आपको कनेक्ट करना है पासवर्ड डालें और उसे कनेक्ट कर सकते हैं। इस तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।